वीडियो तो आपको देखनी ही देखनी चाहिए अगर आप सिविल इंजीनियर हो। तो आज की वीडियो में मैं कुछ 11 skills आपको बताने जा रहा हूँ जो आपको Interview में Successful बना देंगी। मतलब किसी भी Interview में बैठोगे अगर as a fresher, as a experience civil engineer, आपके अगर रिज्यूम में वो ये जो 11 स्किल मैं आपको बताऊंगा ये होंगी तो आपका Interview गारंटी क्लियर हो जाएगा। तो आज का वीडियो ज़रूर देखना, इसमें आपको गाइडेंस मिलेगी कि क्या-क्या स्किल आपके पास होनी चाहिए और उनके अंदर अंदर की skills भी मैं बताऊंगा। मतलब 11 स्किल तो मेन है, लेकिन उसके अंदर कम से कम कोई बीस तीस चीज़ें ऐसी हैं जो आपको आनी चाहिए, जो आपका करियर को ग्रो करने में हेल्प करेगी, जो आपको Interview क्रैक करने में हेल्प करेगी, जो आपको जॉब पाने में हेल्प करेगी। तो आज का वीडियो ज़रूर देखिए। उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो ग्यारह स्किल वो क्या है, वो सबसे पहले हम बात करते हैं, वो है project estimation and planning. Project estimation and planning आपको मस्ट आनी चाहिए। अगर आपके सीवी में वो लिखी रहती है तो आपको जॉब के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो प्रोजेक्ट एस्टिमेशन एंड प्लानिंग में आपको क्या क्या आना चाहिए, how to calculate estimate of project, मतलब कैसे हम पूरा जो प्रोजेक्ट होता है उसका एस्टिमेट करते हैं। फिर specification wise total quantity of the project, मतलब स्पेसिफिकेशन जो है, जो मटेरियल आप यूज़ कर रहे हो उसके हिसाब से टोटल क्वान्टिटी निकालनी है। Building project cost for loan पर purpose as per value, जो वैल्यूएशन इंजीनियर का काम होता है कि आ, एक कोई भी प्रॉपर्टी है अगर बैंक में, इसमें क्या है आपकी, अगर आपको ये वर्क आता होगा बिल्ड प्रोजेक्ट कॉस्ट का, तो आपकी बैंक में भी काफ़ी चांसेस होता है, क्योंकि बैंक हर मतलब ईयर में एक दो रिक्रूट करता ही है बिल्डिंग वैल्यूएशन इंजीनियर। तो इसमें आपको ये चीज़ें आएंगी। बाकी बी ओ क्यू के जो टेंडरिंग वर्क के लिए होते हैं उसकी क्वान्टिटी निकालना, वो आपको अच्छे से आ जाएगी। नेक्स्ट जो स्किल है दूसरे नंबर, वो है बार वेंडिंग शेड्यूल। तो बार वेंडिंग शेड्यूल आपको आनी आनी चाहिए। उसमें I S code specification हो गई, फिर डिटेल कटिंग जो हमारी बीम के सरिया है या फुटिंग का सरिया है या किसी चीज़ का भी सरिया, उसका कटिंग, बेंडिंग और बाइंडिंग आपको नॉलेज होना चाहिए। कंप्लीट बिल्डिंग कंपोनेंट, जितने भी कंपोनेंट हैं उनका Bbs बनाना आपको आने चाहिए। फिर आपको जो वो एक्सेल शीट रहती है उसमें कैसे फार्मूला डालते हैं, कैसे हम बार बेंडिंग शेड्यूल का वो रेट निकालते हैं, वो सब चीज़ें आपको आनी चाहिए। ये दो स्किल हो गई। तीसरी स्किल जो है वो है quantity survey and rate analysis. तो Quantity survey और Rate Analysis आपको मस्ट आनी चाहिए, क्योंकि ये हर साइड पे ज़रूरत पड़ती है। ये नहीं कि बिल्डिंग Construction में ही, रोड वर्क में, टनलिंग में, हर जगह ये आपको काम आएगी। इसमें बिल ऑफ मटेरियल हो गया, building material as per requirement analysis, S O R जो हो गए, rate comparison with other area, तो ये सब चीज़ें आपको अगर आती होंगी तो काफ़ी अच्छा होगा। नेक्स्ट जो चौथी स्किल है जो आपको आनी आनी चाहिए वो है बिलिंग वर्क।
कि बिलिंग वर्क कैसे है, और आपको पता होना चाहिए mode of measurement, IS code के हिसाब से कैसे हम मेजरमेंट करते हैं, जो सीपीडब्ल्यू के नॉर्म्स है। अगर सीपीडब्ल्यू के नॉर्म्स आपको आते होंगे तो काफ़ी कंपनीज आपको हायर कर लेगी, क्योंकि ये कम ही लोगों को पता होता है, क्योंकि इसके हिसाब से जब बिल्डिंग करनी रहती है तो काफ़ी टफ होता है, नॉर्म्स पढ़ने पड़ते हैं, फिर उस हिसाब से बिल्डिंग होती है। लेकिन अगर आपको इसमें एक्सपीरियंस है जहाँ अगर आपको आते हैं तो आपके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं जॉब के। फिर आइटम वाइज कॉन्ट्रैक्टर, कॉन्ट्रैक्टर के बिल बनाना, स्लैब रेट, कॉन्ट्रैक्टर के बिल्डिंग वर्क, फर्स्ट एंड जो आर ए बिल होते हैं, रनिंग बिल फर्स्ट और लास्ट वो बनाना, ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए। और मैं आपको बता दूं, ये आप पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हो या फ़ोन भी कर सकते हो। इसके लिए nine triple one zero zero one two three four पर आप कॉल करके ये पीडीएफ ले भी सकते हो। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, ये आप डाउनलोड करके खुद भी पढ़ सकते हो। बाकी अभी हमारे चार हो गए। पांचवा जो स्किल आपके पास होना चाहिए वो है material reconciliation and price escalation bill. तो ये स्किल भी आपको आनी ही चाहिए। तो इसमें क्या होता है, सीमेंट का रिकन्सिलेशन हमें करना पड़ता है कि ज़्यादा हमने कहाँ यूज़ किया, जितना ड्राइंग पे मेंशन था उससे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो हमें रिकनसाइल करना पड़ता है। स्टील रिकन्सिलेशन करना पड़ता है, डेली प्रोग्रेस रिपोर्ट होगी, daily material consumption report, early daily earning and expense report, daily labour report, daily staff detailing, daily profit and loss calculation, ये सब चीज़ें आपको आनी ही चाहिए। एक अच्छा सिविल इंजीनियर वही है जो ये सब चीज़ें मटीरियल रिकन्सिलेशन और प्राइस एस्केलेशन का उसको अगर आता है तो कंपनी उसी की वजह से ग्रो करती है। तो कंपनी को वही एम्प्लॉय चाहिए जो उसे ग्रो करवाए। तो ये अगर आपके पास नॉलेज है, इस चीज़ की स्किल है, तो आपके चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट चीज़ है कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग। तो कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग भी ये नहीं है कि हर एक सिविल इंजीनियर को ज़रूरत है, लेकिन अगर आपके सीवी में लिखी हुई है तो आपको वो ज़रूर प्रेफरेंस देगी किसी भी जॉब में। तो कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग मैनेजमेंट क्या है, हम प्रिपेयर कैसे करते हैं टेंडर, बिल ऑफ क्वांटिटी है, प्राइस शेड्यूलिंग कैसे करते हैं, ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं, मतलब ये सब चीज़ें आपको कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग में मिल जाएंगी। तो इसको फुलफिल कौन करता है, ये स्किल मैंने छः आपको बता दी, आगे आगे अभी बाकी हैं स्किल बताना, लेकिन उससे पहले मैं आपको कोर्स बता दूँ। एक Construction ऑपरेटिंग प्रोसेस कोर्स, जो एक कोर्स में सब स्किल हैं, जो मैं ग्यारह स्किल आपको बताने जा रहा हूँ, वो स्किल आपको इस कोर्स में मिल जाएंगी। ये बारह मंथ की इसकी वैलिडिटी रहेगी और पेड कोर्स रहेगा ये। इसकी कॉस्ट होगी nine thousand eight hundred forty seven rupee की, और ई एम आई भी अगर आप दे सकते हो, अगर आप फाइनेंशियली अच्छे नहीं हो तो अगर आप ई एम आई के लिए बोलते हो तो आपको ई एम आई भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। आप इस नंबर पे फ़ोन करके ई एम आई के लिए भी बोल सकते हो। और एक अच्छा कोर्स आपको स्किल को इम्प्रूव करने के लिए जो skills मैं बोल रहा हूँ वो इस कोर्स में आपको ईजिली मिल जाएंगी। तो अगली चीज़ है आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग, जिसमें आपको ये ऑटोकैड ड्राफ्टिंग तो आनी आनी चाहिए। हर साइट पे ऑटोकैड यूज़ की जाती है, तो आपको ऑटोकैड ड्राफ्टिंग मस्ट आनी ही आनी चाहिए। नेक्स्ट है Revit architecture and Google SketchUp, ETAB, ये सब चीज़ें जो सॉफ्टवेयर का नॉलेज है, ये अगर आपको एज ए सिविल इंजीनियर आता है तो आपको फिर ज़रूर प्रेफरेंस मिलेगी किसी भी Interview में, और Interview क्रैक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। क्योंकि इतनी सारी अगर ये ग्यारह स्किल आपके रिज्यूम पे रहती हैं तो कोई भी कंपनी आपको हायर कर लेगी। कंपनी को डिमांड रहती है बस ये बेसिक चीज़ों की, अगर ये बेसिक चीज़ें आप में है तो आपको ज़रूर कंपनी हायर कर लेगी। और ये इसी कोर्स में आपको मिल जाएगा, कॉप्स कोर्स में, जैसे मैंने बताया। नेक्स्ट जो स्किल आपके पास होनी चाहिए वो है माइक्रोसॉफ्ट प्रोजेक्ट का नॉलेज, जिसमें हम, जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, प्लानिंग कर सकते हैं प्रोजेक्ट की, शेड्यूलिंग कर सकते हैं प्रोजेक्ट की, ऑर्गेनाइजेशन चार्ट बिल्डिंग बना सकते हैं। तो ये अगर आपको आता है तो आपका प्लानिंग इंजीनियर में भी जॉब आ सकता है। तो ये जैसे मैंने बताया फुलफिल कौन कर सकता है, Construction ऑपरेटिंग कोर्स। जिनके पास वो स्किल है तो अच्छा है, जिनके पास नहीं है तो उनको ये कोर्स लेना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। जो स्किल मैंने आपको इधर ऊपर ग्यारह skills आपको बताई वो इस कोर्स में आपको ईजिली मिल जाएगी। और लिमिटेड इंजीनियर्स के लिए ये ऑफर है, मतलब बारह मंथ का वैलिडेशन है। पहले भी इन पे ऑफर चल रहे थे, वो मतलब थ्रू आउट पूरी लाइफ तक एक्सेस था, लेकिन अभी ये ऑफर है सिर्फ कितना, बारह मंथ के लिए nine thousand eight hundred forty seven. और ई एम आई भी अवेलेबल है। थोड़े टाइम बाद ये ऑफर करके इसका एक्चुअल फीस जो कॉस्ट है कोर्स की वो सिक्सटी थाउजेंड है, तो सिक्सटी थाउजेंड का हो जाएगा। तो उससे पहले आपको ले लेना चाहिए। अगर इसके बारे में और कुछ आपको जानना रहता है आप कमेंट करो, हम ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। बाकी आप ये फ़ोन नंबर सामने देख रहे हो nine triple one zero zero one two three four पे कॉल करके भी पता कर सकते हो। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ, उसमें जाके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो और उसमें आप ये कोर्स बाय भी कर सकते हो। एक अच्छा कोर्स है जिसमें आपको काफ़ी skills सीखने को मिलेंगी, आपका करियर ग्रो कर सकती है, आपको हेल्प करेगी जॉब दिलाने में। तो जो परसुइंग इंजीनियर है या Fresher civil Engineer है उनके लिए काफ़ी अच्छा कोर्स है ये, तो इसमें लेना चाहिए, क्योंकि ये नहीं है कि बीटेक के बाद हम कुछ सीखेंगे या ग्रो करेंगे। आपको अभी बीटेक के साथ साथ ही ग्रो करना स्टार्ट करना पड़ेगा अगर आपको प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है। तो ये डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ, आप जाके बाय कर लो और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। ऐसी वीडियोस आपको हमारे चैनल Civil Site Visit पे मिलती रहेंगी। और कमेंट करो जो चीज़ आपको नहीं पता चली इसमें कि ग्यारह स्किल क्या है, तो वो मैं आपको ज़रूर दिला दूंगा। अगर ये ग्यारह स्किल आपकी Interview में होगी नहीं तो आपको Successful बना सकती हैं। Thank you guys.